दिल्ली में क्या जनता और क्या नीता सबके घरूं के आसपास पानी जमा है जिसके कारण घर से बाहर आने जाने में दिक्कतों को सामना करना पड़ रहा है दिल्ली में मौनसून की शुरुवाती बारिश ने हालात और जज़बात दोनों बदल दिये जो दिल्ली प्यासी थी बुंद बुंद को तरस रही थी आज पानी पानी है क्या आमादमी, क्या विधायक, क्या सांसद सब पानी से घीरे हैं देखिए सांसद कैसे पानी से बचने के लिए दो लोगों के कंधों पर सवार हो चुके हैं यह समाजवादी पार्टी से राजे सभा सांसद राम गोपाल यादव उनका आवास तालाब में तबदील हो चुका था दरसल संसद जाने के लिए संसद राम गोपाल तयार थे लेकिन पानी ने उनके आवास को चारो तरफ से घेर रखा था कुछ देर तक इंतजार करने के बाद भी जब पानी कम नहीं हुआ तो राम गोपाल घर से कैसे निकले देखिए एक गाड़ी से पहले गेट तक आए फिर लोगों ने पकड़ कर उन्हें बेरिकेटिंग पार करवाया उसके बाद कंदे पर टंग कर उस गाड़ी तक पहुँचे जिस गाड़ी से वो संसद जाने वाले थे सर आपको पार्लेमेंट जाना है जा पाएंगे क्या लग रहा है वो हमारी गाली तो निकली नहीं पाएगी क्योंकि अगर वो गेट पर जो अपने बैरियर लगाया है वो खोल देंगे तो एक मिनट में सारा घर भर जाएगा कि बाहर इतना जाद है पानी है अंदर से पानी पानी जो निकास है वो इसलिए नहीं खोल चकते है कि तो सलक का पानी यहां से भी आना शुरू हो जाएगा तब कोशिस करेंगे कोई पार्लामेंट से कहा है मैंने दस बज़े तक कोई गाली अगर आ जाएगी तो उससे चला जाओ इतना ही नहीं पानी सांसत के आवास में गुश चुका है लॉन तो पानी से लवालब था ही घर के अंदर पानी घुसने से सांसत जाहब बेहत परिशान नजराए तो सोचिए आम आदमी का क्या होगा अगर लॉन की हालत देखें आफ तो जो कुरसियां रखी तैर रही है जो जूला था उसमें वो तैर रहा है तो यह बड़ी विकट परिस्तिती आप्रोफेसर राम कोपाल जी यह देखें यह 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 घर है घर के अंदर यह देखिए चपल पानी में तैर रही है यह घर अगर देखिए यह जो है अब यह देखिए लोन से इखा moments कि अधर से पानी आ रहा है यह देखें यह देखिए यहां से पानी आना शुरू हो गया रिसरह है पानी यह अपर तो अब Levi Chokh Pointya. अहां गर कर्ते हैं अ अपने घर में प्रूफेसर राम गोपाल जे अदकर देख और दिल्ली में